दुनिया भर की नज़र इस वक्त भारत पर टिकी है। 48 घंटे के लिए दुनिया का सबसे Hot Center भारत की राजधानी दिल्ली होगा और इसीलिए हर भारतीय का सीना गर्व से चौड़ा हो गया है। दरअसल दिल्ली में यह ऐतिहासिक पल होगा जब वैश्विक संगठन G-20 की अध्यक्षता कर भारत कई वैश्विक मुद्दों को सुलझाने में मदद करने जा रहा है। भारत की अध्यक्षता में G-20 के नेताओं का शिखर सम्मेलन 9 और 10 सितंबर को नई दिल्ली में होने जा रहा है। दिल्ली 48 घंटे के लिए दुनिया का सबसे Hot Center होगा। भारत मंडपम पर सबकी निगाहें टिकी होंगी, जिस हॉल में इस बैठक को लेकर तैयारी की जा रही है। दरअसल देश का सबसे बड़ा इंडोर हॉल यानी भारत मंडपम दुनिया के तमाम बड़े शक्तिशालियों को एक मंच पर लाने की तैयारी कर रहा है। यह पहली बार होगा जब दुनिया के शक्तिशाली देश के राष्ट्राध्यक्ष दिल्ली में एक साथ एक वक्त पर 48 घंटे के लिए भारत की राजधानी दिल्ली दुनिया का सबसे Hot Center होगा। दिल्ली दुनिया का सबसे सेफ जोन होगा। पूरी दुनिया की नज़र भारत मंडपम पर होगी, क्योंकि G-20 summit के बड़े-बड़े राष्ट्राध्यक्ष मौजूद रहेंगे। G-20 में शामिल होने के लिए अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडन भारत पहुंच चुके हैं। ठीक ऐसे ही दुनिया के तमाम बड़े मुल्क के मुखिया दिल्ली पहुंच रहे हैं। तो ये वक्त हर भारतीयों के लिए गर्व का वक्त है, गौरवान्वित करता है। गर्व से सीना हर भारतीय का चौड़ा हो गया है, क्योंकि इस बार G-20 का मेजबानी भारत कर रहा है। भारत के नेतृत्व में भारत की राजधानी दिल्ली में यह मीटिंग होगी और इस मीटिंग में दुनिया के तमाम शक्तिशाली देश के राष्ट्राध्यक्ष मौजूद होंगे। भारत आने वाले नेताओं की लिस्ट में ब्रिटेन के प्रधानमंत्री ऋषि सुनक पीएम बनने के बाद पहली बार भारत की यात्रा पर होंगे। बता दें कि ऋषि सुनक भारतीय मूल के हैं। इसके अलावा फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रों भी भारत आ रहे हैं। वहीं जर्मनी के चांसलर ओलाफ शोल्ज़ भी G-20 में शामिल होने के लिए आ रहे हैं। G-20 की बैठक में चीन के राष्ट्रपति जिनपिंग नहीं आ रहे हैं, लेकिन चीन के प्रधानमंत्री ली कियांग शामिल होने भारत जरूर आ रहे हैं। वहीं रूस के राष्ट्रपति पुतिन G-20 में नहीं रहेंगे, लेकिन उनके जगह रूस के विदेश मंत्री सर्गेई लावरोव मौजूद होंगे। तो ये बैठक कई मायनों में खास है और इस वक्त पूरी दुनिया की नज़र इस बैठक पर भारत पर टिकी हुई है और उस हॉल पर टिकी हुई है जिस हॉल में यह बैठक जो है वो होने वाला है। इसके अलावा जापान के प्रधानमंत्री फूमियो किशिदा, कनाडा के पीएम जस्टिन ट्रूडो, दक्षिण कोरिया के राष्ट्रपति यून सुक येओल, सऊदी अरब के crown prince Mohammed bin Salman, Indonesia के राष्ट्रपति जोको, ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री अल्बनीज, यूएन के राष्ट्रपति शेख मोहम्मद बिन जायद अल नहयान, दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति सिरिल रामफोसा, बांग्लादेश के प्रधानमंत्री शेख हसीना समेत तमाम जो कई देश हैं जो G-20 में शामिल हैं उनके राष्ट्राध्यक्ष भारत पहुंच रहे हैं और यह पल हर भारतीयों के लिए गौरवान्वित करने वाला पल है। G-20 की मेजबानी कर भारत अपना दम दिखाएगा। भारत आ रहे राष्ट्राध्यक्षों का मतलब क्या है, एक एक एंगल से समझिए। अगर वर्ल्ड जीडीपी के तराजू पर G-20 की ताकत को नापे तो पता चलेगा कि दुनिया की 80 फीसदी जीडीपी इन्हीं देशों को मिलाकर बनती है। दुनिया की 60 फीसदी आबादी इन्हीं देशों के पास है। पचहत्तर फीसदी ग्लोबल ट्रेड पर G-20 के देशों का कंट्रोल है, जबकि दुनिया के कुल प्रोडक्शन में G-20 देशों की हिस्सेदारी 80 फीसदी है। मतलब भारत के लिए यह लम्हा काफ़ी ऐतिहासिक होने वाला है, क्योंकि G-20 की बैठक भारत में हो रही है, राजधानी दिल्ली में। देश का सबसे बड़ा इंडोर हॉल G-20 से जुड़े सारे कार्यक्रम यही होने जा रहे हैं। भारत मंडपम की भव्यता देखने को बन रही है। इसे शानदार तरीके से सजाया गया है, क्योंकि ये पूरे विश्व में भारत का गौरव गान करेगा। ये नया कॉम्प्लेक्स दुनिया के शीर्ष कन्वेंशन सेंटर में शामिल है, जो जर्मनी और हनोवर और चीन शंघाई जैसे विख्यात कन्वेंशन सेंटर को टक्कर देता है। और इस कॉम्प्लेक्स की बनाने में लागत जो है तकरीबन 123 करोड़ के आसपास लगी है। भारत मंडपम 123 एकड़ में बना है। इसके निर्माण में 750 करोड़ रुपए खर्च किए गए हैं। देश के सबसे बड़ा कन्वेंशन सेंटर 10,000 लोगों को एक साथ बैठाने की क्षमता है। इसके कई वीआईपी लॉन्च और कई अत्याधुनिक टेक्नोलॉजी वाले कॉन्फ्रेंस रूम भी शामिल है। तो उस हॉल की भी कई विशेषता है। साथ ही साथ देश और विदेशों की नज़र उस बैठक पर टिकी है कि उस बैठक में क्या होता है, किन मुद्दों पर चर्चा होगी। क्योंकि दुनिया के तमाम शक्तिशाली देशों के राष्ट्राध्यक्ष आगामी 48 घंटे भारत की राजधानी दिल्ली में होंगे और वो काफ़ी सेफ जगह होगा। खास तौर पे 48 घंटा दुनिया भर में सबसे सेफ जगह राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली होगी। इस विषय को लेकर आपके मन में क्या ख्याल है, आप अपनी राय को कमेंट्स बॉक्स में रख सकते हैं। अगर आप अपने चैनल को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो कर लीजिए।